सो हेलो फ्रेंड्स, एक नए नॉलेज के साथ मैं फिर से हाजिर हूँ। सो फ्रेंड्स, आज की ये वीडियो मैंने डाटा केबल के ऊपर बनाई है। लोगों के चार्जर और डाटा केबल बहुत ज़्यादा ख़राब होते हैं गाइस, और ये मार्केट में बहुत ज़्यादा महंगे भी मिलते हैं। चार सौ पाँच सौ के आसपास चार्जर मिलता है गाइस, और दो सौ तीन सौ के आसपास डाटा केबल मिलती है। तो गाइस आज हम इनको रिपेयर करना सिखाएंगे आपको। तो यहाँ पर गाइस मेरे पास एक डाटा केबल है, इसमें ये यूएसबी वाला पार्ट बिल्कुल सही रहता है गाइस, ये बिल्कुल भी ख़राब नहीं होता है, और ये पिन वाला हिस्सा ख़राब होता है गाइस। सो गाइस यहाँ पर इसको चेक कर लेते हैं हम। और गाइस ये हमारे पास पावर बैंक है और मैं इसको इसके अंदर लगा देता हूँ गाइस अच्छे से। सो गाइस मैंने इसमें लगा दिया। तो गाइस यहाँ पर मेरे पास ये मोबाइल है और गाइस हम चेक कर लेते हैं कि ये डाटा केबल ख़राब है कि चल रही है। मैं इसको इसमें लगाता हूँ गाइस। तो गाइस आप देख लीजिए इसमें बिल्कुल भी चार्जिंग शो नहीं हो रही, मतलब हमारा डाटा केबल ही ख़राब है। वैसे गाइस इसमें डिस्प्ले के रूप में ऊपर शो हो जाता है गाइस, जो कि शो नहीं हो रहा है। तो गाइस चलिए अब हम इसको रिपेयर करते हैं। तो यहाँ पर गाइस इसको हम यहाँ से काट लेंगे, क्योंकि गाइस यूएसबी का ये वाला हिस्सा ख़राब होता है और कुछ भी ख़राब नहीं होता है। और इसको यहाँ से छील लेंगे, ये हमारा वेस्ट हिस्सा है गाइस। मैं यहाँ से इसको छील लेता हूँ गाइस। सो गाइस इसको छीलने के बाद इसमें चार वायर निकलते हैं, जिसमें से हमें ब्लैक और रेड की ज़रूरत है। और इसमें से ये दो वायर को हम कट कर देंगे गाइस, ये हमारे किसी काम का नहीं है। सो गाइस इन दोनों को हम छील देंगे ऊपर से। सो गाइस यहाँ पर हम इसको अच्छे से छीलेंगे ताकि ऊपर प्लास्टिक ना रहे। और गाइस चलिए इसको चेक कर लेते हैं कि हमारा पिन ख़राब है या फिर पूरी डाटा केबल ही ख़राब है। सो गाइस यहाँ पर मेरे पास ये डीसी मोटर है। तो चलिए गाइस इसको चला कर देखते हैं। सो गाइस मैं इसको ऊपर ये लगा देता हूँ ताकि हमें देख पाए कि मोटर चालू है। तो यहाँ पर गाइस इसको लगा देते हैं। तो गाइस देख लीजिए मोटर बिल्कुल चल रही, मतलब हमारा डाटा केबल सही है। ये ऊपर वाली पिन ख़राब हुई थी गाइस इसकी। सो गाइस चलिए उसको रिपेयर करते हैं हम। ये हमें मार्केट से ले लेना है गाइस, जो कि दस रुपये में मिल जाता है गाइस। मेरे पास ब्लैक है गाइस। तो गाइस इसको यहाँ से बीच में से कट कर लेंगे हम। और ये हमारा वेस्ट है गाइस, ये हमारे कुछ भी काम का नहीं है गाइस। और गाइस ये हमें यहाँ से इसको छील लेना गाइस, इसमें दो वायर निकलेंगे। तो यहाँ पर गाइस ये इसमें दो वायर निकले हैं, एक प्लस और एक माइनस है गाइस इसमें से। तो इनको हम छील लेते हैं गाइस।
सो गाइस ये देख लीजिए। अब और अब हम इनको इस यूएसबी से कनेक्ट करेंगे गाइस। हमको प्लस वाले को प्लस वाले से और माइनस वाले को माइनस वाले से जोड़ना है गाइस। अच्छे से जोड़ना है गाइस ताकि ये निकले नहीं। उसके बाद हम इसमें टेपिंग कर देंगे। टेपिंग को गाइस आपको बिल्कुल भी कंजूसी नहीं करनी है, टेपिंग बिल्कुल अच्छे से करनी है। उसके बाद इसको कट कर देंगे यहाँ से गाइस। और ये हमारी एक डाटा केबल तैयार है गाइस, ये देख लीजिए। तो गाइस चलिए चेक करते हैं कि ये चल रही कि नहीं चल रही। तो मैं इसको लगाता हूँ पावर बैंक के अंदर। ये मैंने लगा दी गाइस, लाइट ब्लिंक हो रही है। तो चलिए गाइस अब हम इसमें मोबाइल को लगा कर देख लेते हैं कि हमारी पिन चली कि नहीं चली। तो गाइस मैं इसको यहाँ पर लगाता हूँ इसको, और देख लीजिए गाइस हमारी पिन बिल्कुल चल चुकी है। ये बिल्कुल नई जैसे हो चुकी है गाइस, और ये बिल्कुल भी चार्जिंग नहीं छोड़ रही है गाइस। मैं फिर से लगा देता हूँ इसको। ये देख लीजिए गाइस एक ही बार में चार्ज हो रहा है। और ये देख लीजिए गाइस छियानवे परसेंट चार्ज है मेरा मोबाइल। और यहाँ पर बिजली का आइकन आ रहा है गाइस, आपको दिखाई दे रहा होगा। ये देख लीजिए गाइस बिल्कुल अच्छी तरह से वर्क हो रहा है गाइस। ये देख लीजिए फिर से चार्ज हो रहा है। सो गाइस ये था हमारा आज का वीडियो। तो गाइस अगर आपको वीडियो में कुछ भी इन्फॉर्मेशन लगा हो तो वीडियो को लाइक करना और हमारे चैनल को करना सब्सक्राइब। और हम मिलते हैं इसके नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।